जन्माश्टमी का परुब भगवान शिक्ष्ण के जन्माश्व की रूप में मनाये जाता है यह तिवार हर साल भादबत माँ क्रेश्ण पक्षिक एस्टमी तीदी को आता है तो प्राचीन कथाओं के अनुसा शिक्ष्ण जी का जन्माश्व नगरी में भादब्र क्रेश्ण की अश्टमी के दिन हुआ था तो आज हम आपको साल दोजार इकिस जन्माश्व में परू की शुपती थी पूजा का शुप मोराद पूजा विदियो पारण का मोरद बताईए तो साल दोजार इकिस में क्रेश्ण जन्माश्व में 30 अगस सुमार को मनाई जाएगी अश्टमी तीधी आरम होगी 29 अगस राती 11 बचके 25 मिनित पर अश्टमी तीधी समापत होगी 31 अगस प्रायते का 1 बचके 69 मिनित पर रोहने नक्षत प्रायरम है 30 अगस प्रायते का 6 बचके 29 मिनित पर और रोहने नक्षत की समापती है 31 अगस प्रायते का 9 बचके 44 मिनित निशित काल पूजा का समय होगा 30 अगस राते 11 बचके 69 मिनित से लेकर 12 बचके 24 मिनित पर और इसी के साथ ब्रत का जो पारण का समय है वो है 31 अगस सुबह 9 बचके 69 मिनित पर है तो जन्माश्मी के व्रत में अश्टमी तीति के दिन उपात से पूजर शुरू होकर 9 मिन के दिन पारर होने के बाद व्रत पूर्ण माना जाता है रती को एक दिन पूरो सप्टमी को साथ वो जब रहन कर अगले दिन अश्टमी तीति को प्रादेशना नादेशने उरतों के सभी देवी देवताओं को प्राणाम कर रत का संकल्ब लेका रत प्राणाम करना चाहिए और देव की जिगे लिए प्राणाम कर रहा है भगवान शीकिष्ण के बाल सोरूप के बत्मा सब्पित कर ले और प्राणाम को इसनान करा कर पीले वाद से पहना है तो यह तिखाँ जानकारी किष्ण जानमाच में कब है पूजा का शुप महरत तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजाए चानल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन मटन दबादे तो मिलती हूं आप से नेक्स्ट वीडियो में हरे खिश्ण